नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस समय की बड़ी खबरें लेकर आए हैं, एक एक करके हर बड़ी खबर दोस्तों आप तक पहुंचाएंगे। ये कुछ चुनिंदा बड़ी खबरें हैं जो मुख्य समाचार में शामिल थीं, एक एक करके आगे वीडियो में जानेंगे। दोस्तों आप हमारे साथ वीडियो में बने रहिएगा, जिससे कि कोई भी बड़ी खबर आपसे छूटे नहीं और हर जानकारी आप तक सही सही पहुंचे। अगर दोस्तों आप लोग भी मानते हैं कि इंडिया गठबंधन एनडीए को कड़ी टक्कर देगा और यहां पर बाजी पलट सकता है यहां पर दोस्तों, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए दोस्तों पहली बड़ी खबर आप सभी को बताते चलें। दोस्तों इस समय की बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट से निकल के आ रही है। CJI DY चंद्रचूड़ की फटकार के बाद जागी है सरकार, कर दिया सुप्रीम कोर्ट में ही बड़ा खुलासा। जी हां दोस्तों, अभी तक सरकार सच्चाई बताने से पीछे हट रही थी, लेकिन जब सीजेआई का पारा चढ़ा, उन्हें गुस्सा आया तो सरकार को फटकार लगाई और सरकार ने तुरंत वहां पर सारा सच उगल दिया। दोस्तों मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली एक संविधान पीठ ने अनुच्छेद 370 को निरस्त करने को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए सरकार को फटकार लगाई थी और कहा था कि पैंतीस ए के तहत यहाँ पर बहुत से मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है। वहीं दोस्तों अब चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली संविधान पीठ के आगे सॉलिसिटर जनरल ने बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि कश्मीर राज्य का दर्जा बहाल करने के लिए समय सीमा के बारे में जल्द ही केंद्र सरकार निर्णय लेगी। वहीं सुप्रीम कोर्ट को सूचित किया कि जम्मू कश्मीर के लिए केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा कोई स्थायी व्यवस्था नहीं है, जल्द ही आने वाले समय में इस व्यवस्था को बदला जाएगा और जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों, सीजेआई ने जब फटकार लगाई तब केंद्र सरकार ने असलियत बताई कि यह कोई स्थायी व्यवस्था नहीं है कि जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश हमेशा के लिए बनाया गया है, लेकिन यह एक अस्थायी व्यवस्था है और जल्द ही इसमें परिवर्तन भी किया जाएगा। ये बड़ी बात दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के सामने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बताई। दोस्तों इसी के साथ एक और खबर की तरफ चलते हैं। एक बार फिर से बागी तेवर अपनाए हैं, बड़ा बयान दिया है दोस्तों सुब्रमण्यम स्वामी ने। जी हां दोस्तों, चीन ने एक नक्शा जारी किया है जिसमें भारत के अरुणाचल प्रदेश को और अक्साई चीन को अपना हिस्सा दिखाया है, जिसके बाद यहां पर congress पार्टी ने तो मोदी सरकार को घेरा ही, उसके बाद अब यहां पर हमेशा की तरह सुब्रमण्यम स्वामी भी मैदान में कूद पड़े हैं और मोदी सरकार को लेकर बड़ी बात कह दी। चीनी मैप में अरुणाचल प्रदेश यह बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि अब मोदी को सेवानिवृत्त होकर मार्गदर्शक मंडल में जाना चाहिए।
दोस्तों, सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि मोदी से कहें, यदि आप मजबूरी के कारण भारत माता की अखंडता की रक्षा नहीं कर सकते, जिसे आप स्वीकार नहीं कर सकते, तो कम से कम आप हट जरूर सकते हैं और सेवानिवृत्ति ले लें और मार्गदर्शक मंडल में चले जाएं। इससे हिंदुस्तान की जनता बहुत ही खुश होगी। देख सकते हैं दोस्तों, सुब्रमण्यम स्वामी ने ट्विटर यानी कि एक्स पर तीखी प्रतिक्रिया दी है और बड़ी बात कह दी है। अगर आप भी सुब्रमण्यम स्वामी की इस बात से सहमत हैं तो लाइक कीजिएगा वीडियो को और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा दोस्तों, जय हिंद जय भारत। एक और खबर की तरफ चलते हैं। मणिपुर हिंसा पर विधानसभा में बुरी फंसी है बीजेपी सरकार। जी हां दोस्तों, मणिपुर में विधानसभा का सत्र बुलाया गया था एक दिन का, और मणिपुर हिंसा पर विधानसभा में चर्चा से बीजेपी सरकार भागी है। एक दिन का सत्र एक घंटे के भीतर अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गया। दरअसल congress विधायकों ने सत्र शुरू होते ही मणिपुर हिंसा पर चर्चा के लिए सत्र को कम से कम पाँच दिनों का करने की मांग उठा दी। इस पर हंगामे के बीच विधानसभा अध्यक्ष ने सत्र को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया। यहाँ पर दोस्तों ये बड़ी खबर निकल गया है। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, जब वोट लगे घटने तो चुनावी तोहफे लगे बटने। जी हां दोस्तों, जनता की गाढ़ी कमाई लूटने वाली निर्दयी मोदी सरकार अब माताओं बहनों से दिखावटी सद्भावना जता रही है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने आगे कहा कि साढ़े नौ सालों तक 400 का एलपीजी सिलेंडर 1100 में बेचकर आम आदमी की जिंदगी तबाह करते रहे, तब कोई स्नेह भेंट की याद क्यों नहीं आई। भाजपा सरकार ये जान ले कि 140 करोड़ भारतीयों को साढ़े नौ साल तड़पाने के बाद चुनावी लॉलीपॉप थमाने से काम नहीं चलेगा, आपके एक दशक के पाप नहीं धुलेंगे। भाजपा लागू कमर तोड़ महंगाई का मुकाबला करने के लिए congress पार्टी पहली बार कई राज्यों में गरीबों के लिए केवल पाँच सौ रुपये का सिलेंडर करने वाली है। कई राज्य जैसे राजस्थान इसे लागू भी कर चुके हैं। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मोदी सरकार ने दो सौ रुपये सिलेंडर पर घटा दिए हैं और यहाँ पर दिखावा किया जा रहा है कि दाम कम कर दिए गए हैं, जबकि असलियत है कि पिछले साढ़े चार सालों से और भी ज़्यादा दाम बढ़ाए गए। और जब यहाँ पर 2024 के लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं, पांच राज्यों में उससे पहले विधानसभा चुनाव होने हैं, ठीक पहले यहाँ पर दिखावा किया जा रहा है कि यहाँ पर महंगाई कम हो गई है, कीमतें कम कर दी गई हैं। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे ने आगे ट्वीट करते हुए लिखा, इंडिया से डर अच्छा है मोदी जी, जनता ने मन बना लिया है, महंगाई को मात देने के लिए भाजपा को एग्जिट डोर दिखाना ही एकमात्र विकल्प है। ये बड़ी खबर निकल के आई दोस्तों, देख सकते हैं, जब वोट लगे घटने तो चुनावी तोहफे लगे बटने।
इंडिया गठबंधन से घबरा गई है बीजेपी, संविधान की धज्जियाँ उड़ाने पर तुली। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश की घोसी विधानसभा के उपचुनाव में सपा प्रत्याशी सुधाकर सिंह के लिए प्रचार करने पहुँचे पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने कहा कि यह चुनाव सिर्फ एक विधानसभा का चुनाव नहीं है, यह 2024 लोकसभा चुनाव के लिए एक संदेश है। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन की एकजुटता से बीजेपी पूरी तरीके से घबरा गई है। अखिलेश यादव ने कहा कि घोसी विधानसभा के मतदाताओं ने सुधाकर सिंह को ऐतिहासिक मतों से चुनाव जिताने का मन बना लिया है। आज गरीब, किसान, नौजवान हर कोई बीजेपी पार्टी की नीतियों से परेशान है। उन्होंने कहा कि यह 2024 लोकसभा चुनाव के लिए एक संदेश है। सभी पार्टियों ने समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को पूरा समर्थन दिया है। वहीं सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा कि बीजेपी जानती है कि वहां घोसी विधानसभा चुनाव बड़े अंतर से हारने जा रही है, इसलिए घोसी विधानसभा में अपने सभी मंत्रियों को बीजेपी ने उतार दिया है। आजकल पूरे घोसी विधानसभा क्षेत्र में मंत्री ही मंत्री दिखाई दे रहे हैं। यहाँ सब जनता को धोखा देने आए हैं। उपचुनाव के बाद फिर कभी दिखाई नहीं देंगे। बड़ी बात कही है दोस्तों पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने। दोस्तों, विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं पाँच राज्यों में और 2024 में लोकसभा चुनाव होने हैं। उससे पहले बीजेपी में बगावत हो चुकी है। दोस्तों, राजस्थान से खबर है जहां के बीजेपी विधायक ने चुनाव से ठीक पहले बगावत कर दी है और केंद्रीय मंत्री पर बड़े आरोप लगाए हैं। जी हां दोस्तों, केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल पर बीजेपी के ही वरिष्ठ नेता और विधायक कैलाश चंद मेघवाल ने भ्रष्टाचार के बड़े आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल भ्रष्ट नंबर वन हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि वह PM Modi को पत्र लिखकर उन्हें मंत्रिमंडल से बाहर करने के लिए कहेंगे। राजस्थान में अगले कुछ महीनों में होने वाले चुनाव के लिए यह एक बड़ा मुद्दा congress पार्टी को मिल गया है। तो वहीं दोस्तों, इसी के साथ एक और बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। दोस्तों, मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में पलट गई है बाजी, congress के पक्ष में चल रही है लहर। जी हां दोस्तों, एमपी चुनाव से पहले बीजेपी के गले की फांस बनेंगे कई नेता। 40 से ज़्यादा विधायकों का टिकट काटने की तैयारी में बीजेपी पार्टी है। तो दूसरी तरफ सूत्रों के हवाले से खबर निकल के आई है कि इस बार मध्य प्रदेश में congress पार्टी सरकार बना सकती है, क्योंकि उसकी लहर चल रही है। बीजेपी से आम जनता त्रस्त है, परेशान है, ऐसा दावा किया गया है congress सूत्रों की ओर से। दोस्तों, मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम पार्टियों ने चुनावी तैयारियां पूरी कर ली हैं। बीजेपी ने तो कई उम्मीदवारों के नाम का ऐलान भी कर दिया, लेकिन इन सब के बीच पार्टी अभी भी कई ऐसी सीटों पर उम्मीदवारों के नाम को लेकर कंफ्यूज है। वहीं दोस्तों, उधर खबर है कि बीजेपी 40 से ज़्यादा मौजूदा विधायकों का टिकट काटने की तैयारी कर रही है। अगर ऐसा हुआ तो वोटिंग तक ये नेता शिवराज के गले की फांस भी बन सकते हैं।
देख सकते हैं, एक तरफ दोस्तों 500 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप भी बीजेपी पर लग रहा है। ठीक पहले ऑडिटर जनरल की यहां पर रिपोर्ट सामने निकल के आई है, जिसके बाद congress पार्टी ने इसकी शिकायत लोकायुक्त में भी कर दी है। ये दोस्तों इस समय की बड़ी खबर मध्य प्रदेश से निकल के आई। अगर आप भी मानते हैं कि congress पार्टी बढ़त बना रही है पहले से ही बीजेपी पर, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं।
दोस्तों यहाँ पर बड़ी खबर निकल के आई है कि मायावती ने लिया है बड़ा फैसला, इमरान मसूद को पार्टी से दिखाया बाहर का रास्ता, राहुल_गाँधी की तारीफ में पढ़ रहे थे कसीदे। दोस्तों बहुजन समाज पार्टी ने बड़ा एक्शन लिया है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कद्दावर मुस्लिम नेता इमरान मसूद को बसपा ने पार्टी से निकाल दिया है। इमरान मसूद पर अनुशासनहीनता का आरोप लगा है और इसके बाद पार्टी ने कार्रवाई करते हुए उन्हें निष्कासित कर दिया है। बता दें कि 2022 में विधानसभा चुनाव के बाद इमरान मसूद ने समाजवादी पार्टी छोड़कर बसपा ज्वाइन की थी। पिछले कुछ महीनों से इमरान मसूद लगातार congress के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल_गाँधी की तारीफ करते नजर आ रहे थे। ऐसे में संभावना जताई जा रही थी कि बसपा जल्द ही उन्हें पार्टी से निकाल सकती है और देखने को भी दोस्तों कुछ ऐसा ही मिला। इसी के साथ चलिए दोस्तों अगली बड़ी खबर की तरफ चलते हैं।
यहाँ पर दोस्तों ये दिन भर की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार थे, एक एक करके आप सभी तक पहुंचाए हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो और आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।